मैं Sajjan Singh यादव, सहायक आचार्य इतिहास, राजकीय महाविद्यालय कोटपूतली। प्रिय विद्यार्थियों, बीए पार्ट प्रथम वर्ष इतिहास विषय के विद्यार्थियों हेतु प्रस्तुत वीडियो में हम कौटिल्य एवं उनके अर्थशास्त्र के विषय में अध्ययन करेंगे। देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन निर्माण में जिस व्यक्ति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान रहा वह कौटिल्य ही था। इतिहास में कौटिल्य को विष्णुगुप्त और चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है। ब्राह्मण तथा बौद्ध ग्रंथों से उनके जीवन के विषय में जो सूचनाएँ हमें मिलती हैं उससे स्पष्ट हो जाता है कि वे तक्षशिला के ब्राह्मण परिवार में उत्पन्न हुए। वेदों तथा शास्त्रों का उन्हें अच्छा ज्ञान था। तक्षशिला के शिक्षा केंद्र के प्रमुख आचार्य भी वे थे, परंतु स्वभाव से अत्यंत क्रोधी तथा रूढ़िवादी थे। पुराणों में उन्हें एक श्रेष्ठ ब्राह्मण कहा गया है। कहा जाता है कि एक बार नंद राजा ने अपनी यज्ञशाला में उसे अपमानित किया, जिससे क्रोध में आकर उसने नंद वंश को समूल नष्ट कर डालने की प्रतिज्ञा ली थी और चंद्रगुप्त मौर्य को अपना अस्त्र बनाकर उन्होंने ये प्रतिज्ञा पूर्ण की। जब चंद्रगुप्त मौर्य भारत के एक छत्र सम्राट बने तो कौटिल्य प्रधानमंत्री तथा प्रधान पुरोहित के पद पर आसीन हुए। जैन ग्रंथों से पता चलता है कि चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद बिंदुसार के समय में भी चाणक्य कुछ साल, कुछ समय तक उनके प्रधानमंत्री रहे। बाद में उनके शास, उन्होंने शासन कार्य का त्याग कर संन्यास ग्रहण कर लिया तथा वन में तपस्या करते हुए अपने जीवन के अंतिम दिन व्यतीत किए। कौटिल्य राजनीति शास्त्र के प्रकांड पंडित थे और उन्होंने राज शासन के ऊपर अर्थशास्त्र नामक अपने प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की। यह हिंदू राज शासन के ऊपर प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ है। दुर्भाग्यवश अर्थशास्त्र की रचना के रचना काल तथा उसके रचयिता के विषय में बड़ा भारी मतभेद है। पाश्चात्य विद्वान जिनमें जॉली, कीथ और विंटरनिट्ज जैसे विद्वान हैं, इसे या अर्थशास्त्र को कौटिल्य की रचना नहीं मानते हैं। इसके विपरीत श्यामशास्त्री, जैकोबी स्मिथ, काशी प्रसाद जायसवाल जैसे विद्वान अर्थशास्त्र को कौटिल्य की ही रचना मानते हैं। जो विद्वान अर्थशास्त्र को कौटिल्य की रचना स्वीकार नहीं करते हैं, उनके अपने तर्क हैं जिन्हें हम इस प्रकार देखेंगे। उनका पहला तर्क है कि अर्थशास्त्र में मौर्य साम्राज्य तथा शासन तंत्र का कोई उल्लेख नहीं मिलता है, जबकि यूनानी साक्ष्य इसके ऊपर विस्तार से प्रकाश डालते हैं। दूसरा उनका तर्क है कि यह नगर प्रशासन तथा सैनिक प्रशासन की परिषदों का उल्लेख नहीं करता है। इसमें विदेशी नागरिकों के आचरण तथा उनकी देखरेख के लिए भी कोई नियम निर्धारित नहीं किए गए थे।
तीसरा तर्क उनका है कि अर्थशास्त्र में कौटिल्य के विचार अन्य पुरुष या इति कौटिल्य में व्यक्त किए गए हैं। यदि कौटिल्य स्वयं इस ग्रंथ का रचयिता होता तो इस प्रकार लिखने की उन्हें कोई आवश्यकता नहीं थी। उनका एक अन्य महत्वपूर्ण तर्क है कि कौटिल्य के नाम का उल्लेख मेगस्थनीज नहीं करता जो चंद्रगुप्त के दरबार में रहा था। इस प्रकार उनकी ऐतिहासिकता ही संदिग्ध है। पतंजलि ने भी मौर्य, पतंजलि भी मौर्य शासन से परिचित थे। उन्होंने भी कौटिल्य का नाम उल्लेख कहीं पर भी नहीं किया है। लेकिन यदि इन विद्वानों के द्वारा दिए गए तर्कों की समीक्षा करें तो उनमें हमें कोई बल नज़र नहीं आता है। हम कौटिल्य की ऐतिहासिकता एवं अर्थशास्त्र को उसकी रचना होने के पक्ष में कुछ तर्क रख सकते हैं या विद्वानों के द्वारा ये तर्क रखे गए हैं। जैसे पहला तर्क यहाँ हम दे सकते हैं कि अर्थशास्त्र एक असांप्रदायिक रचना है, उसका मुख्य विषय सामान्य राज्य तथा उसके शासन तंत्र का विवरण प्रस्तुत करना है। इसमें चक्रवर्ती सम्राट का अधिकार क्षेत्र हिमालय से लेकर समुद्र तक बताया गया है, जो इस बात का सूचक है कि कौटिल्य विस्तृत साम्राज्य से परिचित था। दूसरा, अर्थशास्त्र जो है वो मुख्यतः विभागीय अध्यक्षों का ही वर्णन करता है। नगर तथा सेना की परिषदों के स्वरूप का अशासकीय होने के कारण इसमें उल्लेख नहीं मिलता है। तीसरा, भारतीय लेखकों ने अपने नाम का उल्लेख अन्य पुरुष में करने की प्रथा रही है। अतः यदि अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने अपना या अपने नाम का उल्लेख नहीं किया है तो इसका अर्थ यह नहीं है कि वह स्वयं इस ग्रंथ का रचयिता नहीं था। मेगस्थनीज का संपूर्ण विवरण हमें उपलब्ध नहीं होता है। संभव है कि कौटिल्य का उल्लेख उन अंशों में हुआ हो जो हमें प्राप्त नहीं है। पतंजलि ने बिंदुसार और अशोक के नाम का भी उल्लेख नहीं किया, तो क्या इन दोनों को हम अनैतिहासिक मान सकते हैं? उनका उद्देश्य पाणिनि तथा कात्यायन के सूत्रों की व्याख्या करना था, न कि इतिहास लिखना। एक तर्क यहाँ ये दिया जा सकता है कि कौटिल्य जिस समाज का चित्रण करता है उसमें नियोग प्रथा तथा विधवा विवाह आदि का प्रचलन था। यह प्रथा मौर्य युगीन समाज में भी थी। उसने युक्त शब्द का प्रयोग अधिकारी के अर्थ में किया है। यही शब्द अशोक के लेखों में भी आया है। इसमें मद्र, कंबोज, लिच्छवी, मल्ल आदि गणराज्यों का उल्लेख भी हुआ है, जो इस बात के सूचक हैं कि यह ग्रंथ मौर्य युग के प्रारंभ में लिखा गया था। इस प्रकार अर्थशास्त्र में बौद्धों के प्रति भी बहुत कम सम्मान प्रदर्शित किया गया है तथा लोगों को अपने परिवार के पोषण की व्यवस्था किए बिना संन्यास ग्रहण करने से रोका गया है। इससे यही सूचित होता है कि बौद्ध धर्म के लोकप्रिय होने से पूर्व ही यह ग्रंथ लिखा जा चुका था। एक और तर्क यहाँ पर दिया जा सकता है कि कौटिल्य तथा मेगस्थनीज के विवरणों में कई समानताएँ भी हैं। मेगस्थनीज के समान कौटिल्य भी लिखता है कि जब चंद्रगुप्त आखेट के लिए निकलता था तो उसके साथ राजकीय जुलूस चलता था तथा सड़कों की कड़ी सुरक्षा रखी जाती थी। दोनों हमें बताते हैं कि सम्राट की अंगरक्षक महिलाएँ होती थी तथा वह अपने शरीर पर मालिश करवाता था। मेगस्थनीज के ओवरसीयर्स अर्थशास्त्र के गुप्तचर हैं। इसी प्रकार मेगस्थनीज द्वारा उल्लेख किए गए कुछ अधिकारी अर्थशास्त्र के अध्यक्षों से मिलते जुलते हैं। सामान्यतः हम कह सकते हैं कि दोनों के द्वारा प्रस्तुत प्रशासनिक एवं सामाजिक व्यवस्था का स्वरूप अधिकांश अंशों में समानता रखता है। इस विवरण से यह स्पष्ट है कि अर्थशास्त्र मौर्य काल की ही रचना है। इसमें चंद्रगुप्त के प्रधानमंत्री कौटिल्य के ही विचार स्वयं उसी के द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं। कालांतर में अन्य लेखकों के द्वारा इस ग्रंथ में कुछ प्रशिक्षितांश जोड़ दिए गए हैं, जिनसे मूल ग्रंथ का स्वरूप परिवर्तित सा हो गया है। अतः मूल ग्रंथ को हम चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में रख सकते हैं। इस संबंध में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इस ग्रंथ के अंत में कहा गया है कि इसकी रचना उस व्यक्ति ने की जिसने क्रोध के वशीभूत होकर शस्त्र, शास्त्र तथा नंदराज के हाथ में गई हुई पृथ्वी का शीघ्र उद्धार किया। कौटिल्य द्वारा नंदों का विनाश एक ऐसी ऐतिहासिक परंपरा है जिसकी हम उपेक्षा नहीं कर सकते। अतः अर्थशास्त्र को उसकी रचना मानने में किसी प्रकार के संदेह की कोई गुंजाइश नहीं है। अर्थशास्त्र में पंद्रह अधिकरण और 180 प्रकरण हैं। इस ग्रंथ में इसके श्लोकों की संख्या 4000 बताई गई है। सामशास्त्री के अनुसार वर्तमान ग्रंथ में भी इतने ही श्लोक हैं। प्रथम अधिकरण में राजस्व संबंधी विषयों का वर्णन है। द्वितीय अधिकरण में नागरिक प्रशासन की विशद विवेचना की गई है। तृतीय एवं चतुर्थ अधिकरणों में दीवानी, फौजदारी तथा व्यक्तिगत कानूनों का उल्लेख मिलता है। पांचवें अधिकरण के अंतर्गत सम्राट के सभासदों एवं अनुचरों के कर्तव्यों एवं दायित्वों का उल्लेख है। छठे अधिकरण में राज्य के सप्तांगों, स्वामी, आमात्य, राष्ट्र, दुर्ग, बल, कोष तथा मित्र के स्वरूप तथा कार्यों का वर्णन किया गया है। अंतिम नौ अधिकरण राजा की विदेश नीति, सैन्य अभियान, युद्ध में विजय के उपाय, शत्रु देश में लोकप्रियता प्राप्त करने के उपाय, युद्ध तथा संधि के अवसर आदि विविध विषयों का विस्तार पूर्वक वर्णन प्रस्तुत किया गया है। इस प्रकार अर्थशास्त्र मुख्यतः शासन की व्यवहारिक समस्याओं से संबंधित रचना है। प्रस्तुत वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।